श्री हरी वसुदे वसुतम देवं कम सचानूर मर्दं देव की पर्मानंदं कृष्टं मंदे जगत गुरुम उत्तर प्रदेश के राजपाल आनंदि बेन पटे मुखमंद्री सिवान योगी आधित्यनाज जी गीता प्रेश के श्री केश्वरा मगरवाल जी, श्री विष्ण प्रसाद जी, सांसत भायरविकिषन जी, अन्य महानुभाव, देवियों और सज्जनों सावन का पवित्र मास, इंद्रदेव का आशिरवात, शिवा अवतार गुरु गोरखनात की तपोस्थली, और अनेक अनेक संतों की कर्मस्थली, एक गेता प्रेश गोरखपूर, जब संतों का आशिरवात थलिपूत होता है, तब इस तरह के सुख़द अवसर का लाब मिलता है, इस बार का मेरा गोरखपूर का दोरा, विकास भी, दिरासत भी, इस नीती का एक अध्भूत उदारन है, मुझे भी चित्रमय शिवपुराण और नेपाली भाषा में शिवपुराण के विमोचन का सहभाग्य मिला है, गीता प्रेश के इस कारकम के बाद मैं गोरखपूर रेलवे स्टेशन जाऊंगा, आज से ही गोरखपूर रेलवे स्टेशन के आधुनी करण का काम भी शुरू होने जा रहा, और मैंने जब से सोशल मीडिया पर इसकी तस्विरें डाली हैं, लोग हैरान होकर के देख रहे हैं, लोगोंने कभी सोचा ही नहीं था कि रेलवे स्टेशनों का भी इस तुरह काया कल्प हो सकता है, और उसी कारकम में मैं गौरगपूर से लखनों के लिए बंदे भारत ट्रेन को हरी जंडी दिखाऊंगा, और उसी समय जोदपूर से एमदाबाद के बीच चलने वाली बंदे भारत एक्स्प्रेस को भी रवाना किया जाएगा, बंदे भारत ट्रेन ने देश के मध्यमबर को सुविदाओं और सहुलियतों के लिए एक नई उडान दी है, एक समय था जम नेता लोग चिठियां लिखा करते थे कि हमारे एक शेत्र में इस ट्रेन का एक ज़रा होल्ट बना ले, उस ट्रेन का होल्ट बना ले, आज देश के कोने कोने से नेता मुझे चिठियां लिखकर कहते हैं कि हमारे एक शेत्र से भी बंदे भारत चलाईए, भारत का एक क्रेज है इन सारे आयोजनों के लिए मैं ग्वरकपूर के लोगों को देश के लोगों को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ सात्यों गीता प्रेश विश्व का ऐसा इकलोता प्रिंटिंग प्रेश है जो सिर्फ एक संस्था नहीं है बलकि एक जीवन्त आस्था है गीता प्रेश का कारेल है करोडो करोडो लोगों के लिए किसी से किसी भी मंदिर से जराबी कम नहीं है इसके नाम में भी गीता है और इसके काम में भी गीता है और जहां गीता है वहाँ साक्षात क्रश्ण है और जहां क्रश्ण है वहाँ करुणा भी है कर्म भी है वहाँ ज्ञान का बोध भी है और विज्ञान का शोध भी है क्योंकि गीता का वाक्य है वासुदेव हसर्वम सब कुछ वासुदेव में है सब कुछ वासुदेव से ही है सब कुछ वासुदेव में ही है भाई यो और भेहनो उन्नी सो तेईस में गीता प्रेश के रुप में यहाँ जो आध्यात्मि जोती प्रजवलित हुई आज उसका प्रकाश पूरी मानवता का मारदर्शन कर रहा है हमारा सवभाग्य है कि हम सभी इस मानविय मिशन की सताब्दी के साक्षी बन रहे हैं इस आधिहांच के अफसर पर ही हमारी सरकार ने गीता प्रेश को गांधी शांती पुरसकार भी दिया है गांधी जी का गीता प्रेश से भावनात्मक जुडाव था एक समय में गांधी जी कल्यान पत्रिका के माध्यम से गीता प्रेश के लिए लिखा करते थे और मुझे बताया गया कि गांधी जी ने इस सुझाव दिया था कि कल्यान पत्रिका में विज्यापन न छापे जाए कल्यान पत्रिका आज भी गांधी जी के उस सुझाव का सत्प्रतिशत अनुसरन कर रही है मुझे खुसी है कि आज ये पुरस्कार गीता प्रेश को मिला है ये देश की ओर से गीता प्रेश का सम्मान है इसके योगद्यान का सम्मान है और इसकी सो वर्सों की विरासत का सम्मान है इन सौ वर्सों में गीता प्रेद्वारा करोडों करोडों किताबे प्रकासित हो चुकी है आकड़ा कभी कोई सत्तर बताता है कोई असी बताता है कोई नब्बे करोड़ बताता है ये संख्या किसी को भी हैरान कर सकती है और ये पुस्तके लागत से भी कम मुल्य पर विक्ती है गरगर पहुँचाई जाती है आप कलपना कर सकते हैं इस विद्या प्रभाने कितने ही लोगों को आध्यात्मिक बवधिक तुर्प्ति दी होगी समाज के लिए कितने ही समर्पित नागरिकों का निर्माण किया होगा मैं उन विभूतियों का अभिनन्दन करता हूँ जो इस यग्यमे निसकाम भाव से बीना किसी प्रचार के अपना सहयोग देते रहे हैं मैं इस अवसर पर सेट जी स्री जैदयल गोइंका जी और भाई जी स्री हनवान प्रुषाद पोदार जैसी विभूतियों के प्रती अपनी स्रत धांजली भी अर्पित करता हैं साथियों गीता प्रेश जैसी संस्ता सिर्फ धर्म और कर्म से नहीं जुड़ी है बलकि इसका एक राष्ट्रिय चरित्र भी है गीता प्रेश भारत को जोड़ती है भारत की एक जुड़ता को ससक्त करती है देश भरवेश की 20 साखाएं हैं देश के हर कोने में रेलवे स्टेशनों पर हमें गीता प्रेश का स्ट्रोल देखने को मिलता है 15 अलग अलग भाशाओं में यहां से करीब 1600 प्रकाशन होते हैं गीता प्रेश अलग अलग भाशाओं में भारत के मूल चिंतन को जन जन तक पहुचाती है गीता प्रेश एक तरह से एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को प्रतिनीदित्व देती है साथियों गीता प्रेश ने अपने सो वर्षों की यह आत्रा एक ऐसे समय में पूरी की है जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है इस तरह के योग केवल संयोग नहीं होते 1947 के पहले भारत ने निरंतर अपने पुनर जागरण के लिए अलग-अलग शेत्रों में प्रयास किये अलग-अलग संस्ताओं ने भारत की आत्मा को जगाने के लिए आकार लिया इसी का प्रणाम था कि 1947 आते आते भारत मन और मानस से गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए पुरी तरह तैयार हो गया गीता प्रेस की स्थापना भी इसका एक बहुत बड़ा आधार बनी सौ साल पहले का ऐसा समय जब सज्जियों की गुलामी ने भारत की चेतना को दुमिल कर दिया था आप भी जानते हैं कि इससे भी सेक्ड़ों साल पहले विदेशी आकरांताओं ने हमारे पुस्ताकालों को जलाया था अंग्रेजों के दोर में गुरु कुल और गुरु परंपरा लगबग नश्ट कर दिये गए थे ऐसे मैं स्वाबाविक था कि ज्यान और विरासफ लुप्त होने की कगार पड़ थे हमारे पुझ ग्रंथ गायब होने लगे थे जो प्रिंटिंग प्रिज भारत में थे वो महंगी किम्मत के कारण सामान्य मानवी की पहुँच से दूर थे अब कल्पना करिए गीता और रामान के बिना हमारा समाज कैसे चला रहा होगा जब मुल्यों और आदर्शों के स्त्रोथी सुखने लगे तो समाज का प्रवाद अपने आप थमने लगता है लेकिन साथियों हमें एक बात और याद रखनी है हमारे भारत के अनादी आत्रा में ऐसे कितने ही पड़ाव आए है जब हम और और ज़्यादा परिश्कृत होकर के निकले हैं कितनी ही बार अधर्म और आतंक बलवान हुआ है कितनी ही बार सत्य पर संकट के बादल मन राए है लेकिन तब हमें स्रीमत भागवत गीता से ही सबसे बड़ा विश्वात मिलता है यदा यदा ही धर्मश्य ग्लानिर भावती भारत अध्यथानम अर्धमश्य तदात्मानम सुझाम्विहं अर्थैट जब जब धन्व की सत्य पर सत्य की सत्य पर संकरण आता है तब तब इस्वर उसकी रक्षा के लिए प्रकट होते हैं और गीता का दसवाद द्याय बताता है कि इसवर कितनी ही विपूतियों के रुपे सामने आ सकता है कभी कोई संत आकर समाज को नई दिशा दिखाते हैं तो कभी गीता प्रेश जैसे संता हैं मानिविये मुल्यों और अधर्शों को पुनर जिवित करने के लिए जन्म लेती है इसलिए ही 1923 में जब गीता प्रेश ने काम करना शुरू किया तो भारत के लिए भी उसकी चेत्रा और चिंतन का प्रवाध तेज हो गया गीता समेत हमारे धर्म ग्रंथ फिर से घर घर गुंजने लगे मानस फिर से भारत के मानस से हिल मिल गई इस ग्रंथों से पारिवगर परंपनाएं और नई पीडिया जूडने लगी हमारे पवित्र गंथ आने वाली पीडियों की थाती बनने लगे साथियों गीता प्रेश इस बात का भी प्रमाण है कि जब आपके उद्देश पवित्र होते हैं आपके मुल्य पवित्र होते हैं तो सभलता आपका परियाय बन जाती है गीता प्रेश एक ऐसा समस्थान है जिसने हमेशा सामाजिक मुल्यों को सम्रुद्द किया है लोगों को कर्तव्य पत का रास्ता दिखाया है गंगा जी की स्वच्चता की बात हो योग विज्ञान की बात हो पतंजली योग सुत्र का प्रकाशन हो आविवेश से जुड़ा आरोग्या अंक हो भारतिय जीवन सहली से लोगों को परिचित करवाने के लिए जीवन चरिया अंक हो समाज में सेवा के आदर्सों को मजबूत करने के लिए सेवा अंक और दान महिमा हो इन सब प्रयासों के पीछे राष्ट्र सेवा की प्रिणना जुड़ी रही है राष्ट्र निर्मान का संकल्प रहा है साथियों संतों की तपस्या कभी निश्फल नहीं होती उनके संकल्प कभी सुन्य नहीं होते इनी संकल्पों का प्रणाम है कि आज हमारा भारत सफलता के निट्य नए आयाम स्थापित कर रहा है मैंने लाल के लिए से कहा था और आपको याद होगा मैंने लाल के लिए से कहा था कि ये समय गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त होकर अपनी विरासत पर गर्व करने का समय है और इसलिए सुरूरात में भी मैंने कहा आज देश, विकास और विरासत दोनों को साथ लेकर चल रहा है आज एक और भारत डिजिटल टेक्नोलोजी में नहीं को रिकॉर्ड बना रहा है तो साथ ही सद्योबाद काश्री में विश्वनाद धाम का दिव्य स्वरूप भी देश के सामने प्रकट हुआ है आज हम वर्ल्ड क्लाश इंफ्रास्रेक्टर मना रहे हैं तो साथ ही केदार नार्त और महा काल महा लोग जैसे तिर्थो की भवेता के साक्षी भी बन रहे है सद्योबाद आयोद्या में भवे राम मंदीर का सपना हमारा सपना पुरा होने जा रहा है हम आजादी के 75 साल बाद भी अपनी नौ सेना के जन्डे पर गुलामी के प्रतीक चिन को ढो रहे थे हम राजदानी दिल्ली में भारतिय संसत के बगल में अंग्रेजी परमपराओं पर चल रहे थे हमने पूरे आत्मविश्वास के साथ इन्हें बदलने का काम किया है हमने अपनी धरोहरों को भारतिये विचारों को वो स्थान दिया है जो उन्हें मिलना चाहिए था इसलिए अब भारत की नौ सेना के जंडे पर छत्रपदी सिवारी महाराज के समय का निशान दिखाई दे रहा है अब गुलामी के दौर का राजपत कर्तब्य पत्कर बनकर कर्तब्य भाव की प्रेणा दे रहा है आज देश की जनजातिय परंपरा का सम्मान करने के लिए देश भर में जनजातिय स्वतंत्रता सैनानी मिज्यम बनाए जा रहे है हमारी जो पवित्र प्राचिन मुर्तियां चोरी करके देश के बाहर बेज़ दी गई थी वो भी अब वापस हमारे मंदिरों में आ रही है जिस विक्षित और अध्यात्मिक भरत का विचार हमारे मनिश्यों ने हमें दिया है आज हम उसे सार्थक होता हुआ देख रहे हैं मुझे भी स्वास है हमारे शंतों रुशियों मुनियों और कि अध्यात्मिक साधना भारत के सर्वांगिर विकास को ऐसे ही उज़्या देती रहेगी हम एक नए भारत का निर्मान करेंगे और विश्व कल्यान के अपनी भावना को सभल बनाएंगे इसी के साथ आप सभी का इस पवित्र आउसर पर मुझे आपके बीच आने का मौका दिया और मुझे भी इस पवित्र कार्य में कुछ पल के लिए क्यों नहीं आपके बीच बिताने का अवसर मिला मेरे जीवन का इस्ताद भाग्या है आप सब को मैं फिर से एक बार रदे से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ बहुत-बहुत सुप्कामनाई देता हूँ